यूँ तो Shehnaaz अपने दिल की बातें कभी भी ज़बान पर आने नहीं देती, लेकिन कई बार ना बातों बातों में दिल की बात सामने आ ही जाती है। हंसते हुए चेहरे के पीछे कितने गम है वो Shehnaaz को देखकर समझ में आ जाता है और उनकी बातों को सुनकर समझ में आ जाता है। बस समझने वालों के पास वो दिल होना चाहिए। तो बहुत सारी बातों को Shehnaaz ने हंसते हंसते बयां कर दिया है, या यूँ कहें कि हंसते हंसते दिल का दर्द बयां कर दिया है। एक खास इंटरव्यू उनका सामने आया है जिसे लेकर पूरी बात बताएंगे आपको अपनी इस वीडियो में, तो प्लीज़ वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिए। लेकिन उससे पहले आप हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को भी ज़रूर प्रेस कीजिए। Shehnaaz अभी बहुत सारा काम कर रही हैं, बहुत सारा शूट वो कर रही हैं, लगभग डेली उनका शूट होता है। ये एक अलग बात है कि कुछ पिक्चर्स सामने नहीं आते, लेकिन एक बात आप समझ लीजिए कि आने वाला टाइम shehnaaz gill का है, जहां पर आपको उनके कई सारे प्रोजेक्ट बैक टू बैक नज़र आएंगे। हम पर भरोसा रखिए क्योंकि कई सारी अपडेट इसे लेकर सामने आने ही वाली है। हमारे चैनल से लगातार जुड़े रहिए, सब कुछ आपको पता चलता रहेगा टाइम टू टाइम। अब अगर बात करें Shehnaaz के बीते दिनों जो भी चीज़ें हमने देखी, उनके कई सारे प्रोजेक्ट आए, एक सॉन्ग आया sajna ve sajna जो लगातार ट्रेंडिंग में बना हुआ है। shehnaaz gill as a guest कई जगह पहुंची, चाहे वो मुंबई में मटकी फोड़ का कार्यक्रम हो या फिर गरबा का कार्यक्रम हो, बहुत जगह shehnaaz gill as a guest बनकर पहुंची। अब ये तो जाहिर सी बात है, अगर गेस्ट बनकर shehnaaz gill कहीं पहुंचेंगी तो वहां से उनके इंटरव्यूज़ भी सामने आएंगे, क्योंकि मीडिया इंतज़ार करता है भाई कि कब Shehnaaz नज़र आए और उनसे उनकी बातें पूछी जाए या जो fans जानना चाहते हैं वो सवाल पूछे जाएं। तो ऐसी ही एक घड़ी आई जब Shehnaaz का खास इंटरव्यू सामने आया, जिसमें shehnaaz gill ने हंसते हंसते कुछ ऐसी बातें कह दी जो दर्द से जुड़ी हुई है। यहाँ पर Shehnaaz से पूछा गया उनके काम के बारे में, उनकी लाइफ के बारे में और आने वाले फ्यूचर के बारे में। तो Shehnaaz का कहना था कि फ्यूचर के बारे में मैं ज़्यादा नहीं सोचती, क्योंकि सोचा हुआ कभी-कभी ना बहुत दर्द दे जाता है, वो सच नहीं हो पाता। पहले मैंने बहुत सारी चीज़ों के बारे में सोचा जो कि सच नहीं हो पाई और वो एक दर्द दे गई, जो दर्द हमेशा मेरे साथ रहने वाला है। तो इसलिए अब मैंने सोचना छोड़ दिया है, सिर्फ मैं काम करती हूँ और बहुत सारा काम मुझे करना है। और फ्यूचर की अगर आप बात करते हैं तो बस मैं इतना ही कहना चाहूँगी कि ढेर सारा काम आप मेरा देख पाएंगे आने वाले टाइम में। ये सारी बातें कही हैं Shehnaaz ने, और Shehnaaz किस दर्द के बारे में बात कर रही हैं यार वो तो समझने वालों को बहुत अच्छे से समझ में आ जाएगा। वो कहते हैं ना कि मुस्कान के पीछे का दर्द समझना बहुत मुश्किल होता है। Shehnaaz उस दर्द को छुपाना बहुत अच्छे से जानती है भाई, बहुत अच्छी अदाकारा जो है। बस वही है कि ये एक दर्द का रिश्ता है और हम सब इस दर्द के रिश्ते से जुड़े हुए हैं। तो Shehnaaz की इन बातों ने कहीं ना कहीं emotional कर दिया है, लेकिन हाँ, Shehnaaz ने जिस तरह से खुद को काम में झोंक दिया है ना, हम सबका फ़र्ज़ बनता है कि Shehnaaz के हर प्रोजेक्ट को बहुत ज़्यादा हाइप में लाएं और उन्हें बहुत ज़्यादा सपोर्ट करें, जिसके लिए आप एक काम तो अभी के अभी कर सकते हैं, हमारी इस वीडियो को लाइक करके ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कर दीजिए ताकि Shehnaaz की बातों को बहुत सारे Fans जान पाएँ, उनके दिल की बातों को जान पाएँ और उनके हर प्रोजेक्ट को और भी ज़्यादा हाइप में ला पाएँ। वैसे आपका इस पर क्या है कहना, कमेंट में आके ज़रूर बताएं और हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें।